हेलो दोस्तों, online form में आपका स्वागत है। दोस्तों, biscomaun का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और एजीएम और MTS पदों के लिए जो है आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू से पहले आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसका मैंने वीडियो बना दिया था। क्या क्या डॉक्यूमेंट में आपके लिए जाएंगे सारा मैंने वीडियो में बता दिया है। अगली जो है आपको निबंध लिखवाया जाता है, जिसका मैं वीडियो आप लोगों को टाइम टू टाइम दे दूंगा, ठीक है। आ, इसके बाद जो है इंटरव्यू में कहाँ से प्रश्न आएंगे और इंटरव्यू होगा इसके बाद, ठीक है। तो आज जो है मैं biscomaun result AGM और MTS के लिए क्लास फर्स्ट शुरू करने जा रहा हूँ। पहला क्लास है और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि इंटरव्यू के लिए आपको किस तरह लुक होना चाहिए, कैसे आप इंटरव्यू देने जाएंगे। ये सबसे पहला चीज़, सबसे शुरुआती चीज़ क्या होनी चाहिए आपके पास। इसके बाद जो है इंटरव्यू में प्रश्न कहाँ से आएंगे वो तो सारी चीज़ें आपको बताएंगे ही। तो चलिए इसमें वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा। और साथ ही दोस्तों, आपके चैनल online form को किसी भी तरह की आर्थिक सहायता नहीं मिलती है, इसलिए यदि आप हमारी मदद करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से या फिर आप ग्रुप से जुड़े होंगे तो ग्रुप से जुड़ जाइएगा, नहीं जुड़े होंगे तो, और जुड़े होंगे तो वहां पर भी आपको जो है पे करने का ऑप्शन मिलेगा, या फिर आप हमारे ज्वाइन बटन से ज्वाइन करके भी हमें हेल्प कर सकते हैं। तो आप यदि हमें हेल्प करना करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब जो है क्लास शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आपको सबसे पहले मैं बताता हूँ कि आप जो है जब इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपका लुक किस तरह का होना चाहिए। देखिए दोस्तों, एक आ, बहुत काफ़ी मायने रखता है इंटरव्यू के समय में, ठीक है दोस्तों। तो आपका जो है आ, बाल वगैरह अच्छे होने चाहिए, साफ अच्छे साफ सफाई से, और बाल वगैरह अच्छे से बनवा कर दाढ़ी वाढ़ी एकदम क्लीन सेव होना चाहिए। और साथ में दोस्तों आप फॉर्मल कपड़े पहने, यानी सिलवाया हुआ जो फॉर्मल कपड़े आते हैं वो कपड़े पहने। अक्सर क्या होता है कि आ, जब इंटरव्यू देने जाते हैं बहुत सारे लोग जीन्स वगैरह पहनकर चले जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है इंटरव्यूअर को अच्छी नहीं लगती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी सबसे पहली होनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहला जो होना चाहिए आपका लुक, लुक जो है इसमें इम्पोर्टेंट मायने रखता है, ठीक है। आपका लुक अच्छा होना चाहिए, जूते फॉर्मल जूते होने चाहिए, ब्लैक रंग की जो शूज आती है वो होनी चाहिए। आपके जो पैंट होना चाहिए, सिलवाया हुआ जो पैंट होता है वो, और वो भी एक अच्छे लुक में, ठीक है, या फिर कोट पैंट हो तो और भी बेहतर रहेगा। तो ये सारी चीज़ें आपकी लुक जो है इंटरव्यूअर के सामने बहुत बड़ा मायने रखती है, ठीक है। अब जैसे ही आपका लुक क्लियर हो गया, लुक एक अच्छा लुक होना चाहिए, देखने में अच्छा होना चाहिए। इसके बाद आपकी एंट्री, एंट्री किस तरह आप करते हैं ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, ठीक है। जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो वहाँ पर आपकी एंट्री किस प्रकार होती है ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो आप इंटरव्यू में एंट्री जब करें तो आप इंटरव्यूअर से पूछ लें कि हम अंदर आएँ या ना आएँ, ठीक है। मे आई कम इन सर जो पूछा जाता है इंग्लिश में या हिंदी में भी पूछ सकते हैं कि सर मैं अंदर आ सकता हूँ, तो आप इस तरह भी पूछ कर अंदर जाएँ। तीसरी बात, जब वहाँ पर पहुँचे तो आपको बैठने, जब तक इंटरव्यूअर सामने वाला बोलता नहीं कि बैठिए, तब तक आप सीधे जाकर कुर्सी ना पकड़ लीजिए, ठीक है। इंटरव्यूअर खुद बोलता है कि बैठिए तो आप फिर बैठिए। इसके बाद आपका इंटरव्यू शुरुआत होगा। तो ये चीज़ें थी आपका कि इंटरव्यू में आपको क्या-क्या चीज़ें, किस तरह आप फॉर्मल ड्रेस में होने चाहिए, वहाँ पर आपको एंट्री कैसे करनी है, ये चीज़ें। और तीसरी चीज़, आप वहाँ पर सिट डाउन बैठेंगे कैसे, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद आपका जो है एजीएम और MTS के लिए इंटरव्यू में प्रश्न कहाँ से आएंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, प्रश्न की जहाँ तक बात है और सिलेबस की, तो इंटरव्यू का कोई सिलेबस नहीं होता है। आपको भी पता है कि कोई सिलेबस इसका नहीं होता है, कहीं से भी इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछ सकता है। लेकिन इसमें भी आपके जो रिटेन एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन थे उसी के अनुसार जो है पूछे जाते हैं। जैसे देखिए, आ, आप यदि एजीएम के लिए दिए हैं तो केमिस्ट्री इसमें ऑनर्स मांगा गया है, तो केमिस्ट्री से ज़रूर क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। इसके बाद आ, आपका जो है इसमें कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद आपका गोडाउन के बारे में, गोडाउन के बारे में मैं जो है एक स्पेशल वीडियो आप लोगों को बना दूंगा कि किस तरह गोडाउन में सामान जो आप रखते हैं उसको कैसे सुरक्षित रखेंगे, कितना परसेंट मॉइस्चर होना चाहिए, आ, आपका बाकी चीज़ें किस तरह काम होती है, ये सारी चीज़ें भी काम के बारे में भी पूछा जा सकता है कि आप एक गोडाउन मैनेजर बनेंगे, इसके बाद तो आप गोडाउन में किस तरह चूहों से किस तरह अच्छा करेंगे अपने से जो सामान होगा, इस तरह के भी क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। तीसरी चीज़ आपकी यदि इंटरव्यू में बात करें कि कहाँ से आएंगे, तो आपके क्षेत्रीय क्वेश्चन कि आप जिस क्षेत्र से जुड़े हैं, ठीक है, आप जहाँ से भी जुड़े हैं, बिहार के जहाँ भी आप रहते हो वहाँ से क्षेत्रीय क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। मैं जो है सोचा था कि मैं एक पूरे क्लास में आपका क्षेत्रीय क्वेश्चन करा दूंगा, बट मैं नहीं कर पाया, उसका मुझे दुख है कि मैं नहीं कर पाया। आप लोगों ने पूरा सपोर्ट किया था, आप लोगों की गलती नहीं, पूरी गलती मेरी थी कि मैं जो है उस चीज़ को नहीं करा पाया, लेकिन मैं यूट्यूब पर ही ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा कि करा दूंगा, ठीक है। तो आप जो है क्षेत्रीय क्वेश्चन भी आपके पूछे जाएंगे। चौथी बात जो आती है दोस्तों कि आपके अक्सर जो है आप जैसे ही आ, जाते हैं, बैठते हैं, उसके बाद पूछा जाता है कि आपका नाम ये है, तो अक्सर नेम से ही क्वेश्चन बहुत सारे निकल जाते हैं। जैसे मेरा नाम सद्दाम हुसैन है, आप लोग नहीं जानते होंगे क्योंकि मैंने कभी बताया ही नहीं है, तो आज मैं बताता हूँ मेरा नाम सद्दाम हुसैन है। तो मैं जब पहुँचूँगा तो सबसे पहले पहला ही क्वेश्चन होता है कि आपका नाम सद्दाम हुसैन है, तो बताइए कि सद्दाम हुसैन कौन थे। तो मुझे बताना पड़ता है कि इराक के पदस्थापित राष्ट्रपति थे, ठीक है। इसके अलावा इससे भी क्वेश्चन उठते हैं कि सद्दाम हुसैन को फांसी कब दी गई थी, क्यों फांसी दी गई थी, बहुत सारी चीज़ें इराक से क्वेश्चन उठने लगते हैं। तो आपसे शुरुआत अक्सर आपके नाम से ही किया जा सकता है और उससे बहुत सारे क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। इसके बाद पूछा जाएगा कि आपका घर कहाँ है, या फिर ये कहा जाएगा कि आपका घर आ, इस ज़िले में है, मोतिहारी ज़िले में है, तो मोतिहारी ज़िले से संबंधित, जैसे मैं कैमूर से हूँ, ठीक है, या फिर रोहतास से हैं, तो रोहतास से शेर शाह सूरी का मकबरा है, तो उससे क्वेश्चन उठा दिया जाए कि रोहतास में शेर शाह सूरी का मकबरा है, शेर शाह सूरी कौन था, ये कब कब से कब तक था, क्या क्या किया, कौन सा मस्जिद मंदिर वगैरह जो भी बनवाया है, इस सब चीज़ों के बारे में पूछा जा सकता है। तो यही आपका सिलेबस होगा, आपका क्षेत्रीय क्वेश्चन। इसके अलावा अब यदि आप एजीएम पोस्ट के लिए भरे हैं, यदि आप एजीएम पोस्ट के लिए भरे हैं तो आपका केमिस्ट्री ऑनर्स है यहाँ पर, ठीक है, तो केमिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे मैं जो पिछली बार गया था तो मुझसे केमिस्ट्री से क्वेश्चन कई सारे पूछे गए थे कि बताइए कि आ, जैसे मुझसे जो क्वेश्चन पूछा गया था, मैं बताता हूँ केमिस्ट्री से, कि पूछा गया था कि यूरिया यदि 100 केजी हो तो उसमें कितना नाइट्रोजन होगा। तो इसमें जो है आप नॉर्मल क्वेश्चन है, आप दिमाग से सोचिए कि 46% नाइट्रोजन होता है यूरिया में, ठीक है, तो यानी 46 केजी नाइट्रोजन होगा। एक्चुअल में मैं इसका आंसर नहीं दे पाया था वहाँ पर, झूठ नहीं बोलूँगा मैं, मैं इसका आंसर नहीं दे पाया था। और एक चीज़ और दोस्तों, जब आप इंटरव्यू देते हैं आपको आंसर नहीं पता है तो आप एक शब्द में ये कह सकते हैं कि सॉरी सर, मुझे इसका आंसर नहीं पता है। लेकिन इस सॉरी को पूरी तरह हथियार नहीं बना लेना है कि जो भी क्वेश्चन पूछे सारा का सारा सॉरी बोल के ही निकल जाए। तीसरी चीज़ दोस्तों, आपको इंटरव्यू देते समय आपके चेहरे पर थोड़ा भी घबराहट नहीं होना चाहिए, मतलब चेहरा थोड़ा सा एकदम हँसी टाइप का होना चाहिए। मतलब हंसने का मतलब ऐसा नहीं कि आपको लगे, आप इतना हंस दीजिए कि सामने वाले को लगे कि हमको चिढ़ा रहा है, ठीक है, इस तरह ना हंसिए। मतलब एक चेहरे पर मुस्कान होनी चाहिए प्रश्न बताते समय। इंटरव्यूअर को लगे कि जो मैं पूछ रहा हूँ ये इंटरव्यू देने वाले को पूरी तरह ये पता है, एकदम नॉर्मल से ये जो है जवाब दे रहे हैं, ठीक है, एकदम टेंशन में ना जाइए कि ऐसा क्वेश्चन मैं कैसे ये जो है बता पाऊंगा। तीसरी चीज़ जो है, इंटरव्यू देते समय एक चीज़ और ध्यान देना होता है कि आप जो है इतना जल्दबाजी में आंसर भी ना दें कि इंटरव्यूअर को लगे कि मुझे चिढ़ा रहा है कि जैसे मन तैसे आप पूछ लो मैं दे दूंगा, ठीक है, मैं बहुत तेज़ हूँ, ऐसे भी नहीं लगना चाहिए। आप आराम से सोच कर और आंसर बताइए, ठीक है। क्योंकि मैं जब एजीएम का दे रहा था तो वहाँ पर छः या सात लोगों का पैनल था, तो ये लोग क्वेश्चन भी इतना जल्दी जल्दी कर रहे थे, जैसे मैं बद, इतना जल्दी क्वेश्चन भी उन लोगों को नहीं करना चाहिए, लेकिन इन लोगों को भी ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता है।
ठीक है, तो क्वेश्चन भी तुरंत तुरंत कर देते हैं, तुरंत सेकंडों में आंसर नहीं दे पाते तो तुरंत आगे बढ़ जाते हैं ये लोग, ठीक है, ऐसा भी होता है। तो आप लोग इंटरव्यू में यही सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। आ, बाकी सिलेबस के बारे में आप लोगों को बता ही दिए। आगे आप लोगों को जो है आ, मैं अगले क्लास में आप लोगों को कल जो है निबंध का लाऊंगा और इसके बाद आगे के क्लासों में धीरे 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 मैं सारे इंटरव्यू के बारे में चीज़ें बताता जाऊंगा, ठीक है। और आप लोग इस चीज़ को देखते जाइए। तो वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो यदि अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में दोस्तों शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और जाते जाते लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर अगले क्लास में आपको बताएंगे कि इंटरव्यू में आपको क्षेत्रीय प्रश्न कहाँ से आएंगे और किस तरह के क्षेत्रीय प्रश्न आएंगे। सारे क्षेत्रीय प्रश्न भी धीरे धीरे कराने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक बने रहिए हमारे चैनल online form पर। इसी तरह के और भी वीडियोज पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.